नमस्कार। इस वीडियो में हम कैच साइडिंग तथा Slip Siding के बारे में विस्तृत जानकारी हासिल करेंगे। घाट सेक्शन में ट्रेन के ब्रेक फेल होने जैसी घटना पर किसी भी दुर्घटना से बचने के लिए ट्रैक पर कैच साइडिंग और Slip Siding का निर्माण किया जाता है। तो सबसे पहले जान लेते हैं ग्रेडियंट किसे कहते हैं। ये प्रयास किया जाता है कि रेलवे की ट्रैक का निर्माण एक लेवल पर ही किया जाए, पर यह संभव नहीं होता। यदि जमीन पर ढलान या चढ़ाई है तो रेलवे ट्रैक को भी धरती की सतह के साथ चढ़ाया या नीचे की तरफ उतारा जाता है, तो इसे ग्रेडियंट कहते हैं। ग्रेडियंट दो प्रकार के होते हैं, फॉलिंग ग्रेडियंट या ढलान, राइजिंग ग्रेडियंट यानी चढ़ाई। तो सबसे पहले देखेंगे फॉलिंग ग्रेडियंट। जब हम किसी सतह से निचली सतह की ओर जाते हैं तो उसे ढलान कहते हैं, जैसे 1 in 400। इसका मतलब है कि 400 मीटर चलने पर 1 मीटर का ढलान है। रेलवे ट्रैक के किनारे ग्रेडियंट पत्थर लगे होते हैं। ढलान यानी फॉलिंग ग्रेडियंट को इस तीर से दिखाया जाता है। राइजिंग ग्रेडियंट, जब हम एक निचली सतह से ऊंची सतह की ओर जाते हैं तो उसे चढ़ाई कहते हैं, जैसे 1 in 100। इसका मतलब है कि 100 मीटर चलने पर 1 मीटर की चढ़ाई होगी। राइजिंग ग्रेडियंट को इस तीर से दिखाया जाता है। भारतीय रेलवे के सभी यार्ड में जो वर्तमान में है, अधिकतम ग्रेडियंट 1 in 400 का परमिट है और नए बन रहे यार्ड में सामान्य तौर पर 1 in 1200 का ग्रेडियंट यार्ड के लिए परमिट है। भारतीय रेलवे का कोई भी स्टेशन 1 in 260 से ज्यादा तेज ग्रेडियंट पर नहीं बनाया जाता है, लेकिन जियोग्राफिक कंडीशन के अनुसार यदि ऐसे तेज ग्रेडियंट को हटाया नहीं जा सकता हो तो खासकर घाट सेक्शन में जहां पर यार्ड में ग्रेडियंट 1 in 260 से कम होने पर गाड़ी के ब्रेक फेल होने जैसी दुर्घटना से बचने के लिए CRS की अनुमति से कैच साइडिंग और Slip Siding को बनाया जाता है। स्क्रीन पर स्टेशन यार्ड जो घाट सेक्शन में है उसे दिखाया गया है। इस स्टेशन पर कैच साइडिंग तथा Slip Siding दिखाई दे रही है।
आइए इसे विस्तार से देखते हैं। इस स्टेशन पर डाउन दिशा में होम सिग्नल दिखाई दे रहा है, जिसके आगे Slip Siding दिखाई दे रही है। उसके आगे 1 in 100 का राइजिंग ग्रेडियंट का पत्थर है। उसके बाद down main line, down loop line, उसके बाद अप दिशा में होम सिग्नल है। उसके आगे 1 in 80 का ग्रेडियंट पत्थर उतार को दर्शा रहा है। उसके आगे catch siding, up main line, up loop line है। अब हम कैच साइडिंग के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें जानेंगे। जब किसी स्टेशन के एंट्री पॉइंट पर 1 in 80 या उससे अधिक का ढलान हो तो स्टेशन सेक्शन शुरू होने से पहले कैच साइडिंग बनाई जाती है। इस स्टेशन पर अप दिशा में होम सिग्नल के बाद कैच साइडिंग बनाई गई है। कैच साइडिंग स्टेशन सेक्शन का बचाव करती है। आने वाली ट्रेन के लिए पॉइंट्स हमेशा फेसिंग होते हैं। फेसिंग पॉइंट रखने का उद्देश्य यही होता है कि ट्रेन अगर होम सिग्नल पर नहीं रुकी तो सीधे कैच साइडिंग में चली जाएगी। कैच साइडिंग की लंबाई पूरी ट्रेन की लंबाई जितनी होती है। कैच साइडिंग वाले स्टेशनों पर कोई भी ट्रेन थ्रू नहीं जाती है। हर ट्रेन को प्रथम रोक सिग्नल पर रोकने के बाद ही उसके लिए सिग्नल ऑफ किए जाते हैं। पॉइंट हमेशा कैच साइडिंग की ओर लगे होते हैं। ट्रेन रुकने के बाद पॉइंट को चेंज किया जाता है। मेन लाइन का पॉइंट लगाकर आगे भेजा जाता है। परंतु अगर स्टेशन या केबिन पर स्पीड सेंसिंग डिवाइस लगे हैं तो और स्पीड सेंसिंग डिवाइस द्वारा स्टेशन मास्टर को ट्रेन की स्पीड का पता चलता है। यदि वह स्पीड 30 किलोमीटर पर आवर दिखा रही है तब स्टेशन मास्टर द्वारा कैच साइडिंग की ओर लगे पॉइंट को चेंज किया जाता है और ट्रेन को थ्रू या एडमिट किया जाता है। सेक्शन में लगे कैच साइडिंग तथा Slip Siding की जानकारी वर्किंग टाइम टेबल में दी जाती है। कैच साइडिंग से पहले लोको पायलट के लिए स्क्रीन पर दिखाया हुआ बोर्ड लगाया जाता है।
आज ही डाउनलोड करें RailKaksha ऐप, क्योंकि इसमें है डीजी नायर द्वारा लिए जाने वाले AOM CBT परीक्षा हेतु सभी प्रकार के नोट्स और प्रैक्टिस पेपर्स, साथ ही group D to group C station master, guard, shunting master परीक्षा हेतु सभी नोट्स और प्रैक्टिस पेपर्स। अब हम Slip Siding के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें जानेंगे। स्क्रीन पर दिखाए गए स्टेशन पर डाउन दिशा में होम सिग्नल के आगे Slip Siding दिखाई गई है। Slip Siding वहां लगाई जाती है जहां 100 में 1 का राइजिंग ग्रेडियंट है। इसके पॉइंट्स आने वाली ट्रेन के लिए ट्रेलिंग होते हैं। यहाँ कोई भी ट्रेन को रोका नहीं जाता है, बल्कि ट्रेन को थ्रू लगाया जाता है। यदि ट्रेन को रोक लिया जाता है तो ग्रेडियंट के कारण ट्रेन चढ़ नहीं पाएगी। यहाँ लगे पॉइंट स्प्रिंग पॉइंट होते हैं, जो ट्रेन के चलने के साथ ऑपरेट होते हैं। यदि कोई ट्रेन किसी कारणवश पीछे आ रही है तो वो Slip Siding में चली जाएगी, मेन लाइन पर नहीं जाएगी। इस तरह Slip Siding पिछले ब्लॉक सेक्शन का बचाव करती है। Slip Siding की लंबाई 3 या 4 डिब्बों की लंबाई के बराबर होती है। कैच साइडिंग या Slip Siding सेफ्टी हेतु लगाए जाते हैं। यदि कोई ट्रेन इसमें चली जाती है तो इसे सांकेतिक दुर्घटना माना जाएगा। इस तरह हमने इस वीडियो में कैच साइडिंग तथा Slip Siding के बारे में जाना। यदि आपको ये वीडियो जानकारीपूर्ण लगा है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।